हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू कॉंट स्टेडी आज हम अपना नेक्स चेप्टर करने जा रहे हैं जो कि है टाइम इन वर्क और ये चेप्टर हम दो पार्ट्स में खतम करेंगे आज हम उसका पार्ट बन करने जा रहे हैं शुरु करने से पहले मैं चाहूंगा कि आप हम यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें इसके लावा हम फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी एक्टिव हैं ये रहे डिरेक्ट लिंक्स आपकी स्क्रीन पर इस चेगा तो चलिए शुरू करते हैं आज का चेप्टर इसका कंस अब हमारे कपैस्टी है कि हम एक दिन में 20 ही चॉकलेट खा सकते हैं उससे ज्यादा नहीं खा सकते हैं तो क्या होगा जब हमारे पास फ्रिज में 100 चॉकलेट पड़े हैं और हम एक दिन में 20 खा रहे हैं तो हमें टोटल कितने दिन लगेंगे 5 दिन लगेंगे तो 100 चॉकलेट आ गया हमारा टोटल वर्क हम एक दिन में 20 चॉकलेट खा रहे हैं जिसको हम कहते हैं वन डे वर्क उसक टोटल वक्ट 100 चॉक्लेट हम एक दिन में 20 खा रहे थे तो 5 दिन में हम हमें टोटल 5 दिन लगे उस 100 के 100 चॉकलेट को खतम करने में तो इसी से हम अपना प्रॉमूला बना लेंगे कि Total work upon work done in one day जिसको हम efficiency भी कहते हैं इसी इसी फॉर्मले को बेस्ट पे हम पूरा चैप्टर सौल करेंगे अब देखते हैं कैसे तो यह रहा हमारे पास पहला कोशन बिटकूल सा कोशन है कि एक बंदा एक दिन में ने एक बंदा तीन दिन में 60 बनाते हैं तो वो वो कितनी Pencils बनाएगा हमारे पास टोटल वक का गया कि उसको 60 Pencils बनानी है और तीन दिन में वो बना रहा है तो एक दिन में कितना बनाएगा सिरी से बात है कि तो हमारे पास एक दिन की उस काफैसिटी आगे की एक दिन में वो कितना बना सकता है ठीक है वैसी 60 upon 3 is equal to 20 pencils number of pencils made by him in one day आते है next question बर A and B can complete a work in 10 days and 15 days respectively ठीक है if they work together then work is completed in how many days अब इन्होंने कहा है कि A और B जो है वो time लेते हैं A लेता है 10 दिन भी लेता है 15 अगर वो club हो जाएं तो वो कितने दिन में कर लेंगे काम खत्म तो देखते हैं इसका solution कैसे करना है हम जब भी यह questions शुरू करेंगे हम इसी format पर शुरू करेंगे ठीक है format क्या है हम सबसे center में लेंगे मतलब उपर लेंगे total work उसके आगे लेंगे efficiency थोड़ space देखे लिखने total work ठीक है अब नीचे लिखेंगे हम A और B भी A के नीचे लिखेंगे B A और B के सामने हम वो values लिखेंगे जो जो उनने question में दी होंगे कि वो एक काम को इतने में खतम करते हैं हमने लिख दीओ कि A जो है दर्स दिन में काम को खतम करता है बी जो है पंद्र दिन में उसी काम को खतम करता है अब हम क्या करेंगे जो मैंने आपको ऊपर total work दिख रहे है यह क्या होता है यह सारी चीज़े जो हैं यह एक्जेक्ट वैल्यू पर काम करने की बजरूरत नहीं है आपको अपने सुलुशन से मतलब है ठीक है अब यह कैसे निकलती है जो टोटल वक है यह कैसे निकलता है हम क्या करते हैं 10 और 15 का LCM यानि कि जो भी A और B जितने भी दिन में काम खतम कर रहे होंगे इंडूइजियली उनका हम ले लेंगे LCM ठीक है तो 10 और 15 का LCM लोगे तो आपके पास आजाए का 30 तो हमने 30 यूनिट्स को एज्यूम कर लिया कि वो टोटल वक है अब efficiency कैसे निकालनी है efficiency मैंने आपको बता I am taken to complete that work is equals to one day work तो जब हमने 30 से 10 को डिवाइड किया तो A की efficiency आगी 3 यूनिट्स 30 को 15 से डिवाइड किया B की efficiency आगी 2 यूनिट्स अब इसको हम थोड़ी आसान बाश्या में कहें तो अगर 30 यूनिट्स टोटल काम है तो A जो है एक दिन में 3 यूनिट्स कर रहे है और B जो है एक दुन में 2 यूनिट्स कर रहे है ठीक है टोटल काम है 30 यूनिट्स अब उन हम उसको जोड़ लें तो वो क्या आएगा इनकी total efficiency आजए कि A और B अगर मिल के काम करें तो एक दिन में वो 5 यूनिट्स काम कर रहे है ठीक है तो अब हमें total work पता है 30 यूनिट्स एक दिन का काम पता चल गया दोनों का 5 यूनिट्स तो हम उसको 30 यूनिट्स को 5 से था पर वहां पर दो दे दी होए थे 10 डेज एंड 15 जो भी कोशन दिया हूँ था जब आपको दो देज दिये हो तो यानि वो उनके अकेले-अकेले की बात कर रहे हैं कि यान कि A इतने दिन में कर लेगा बी इतने दिन में कर लेगा पर अगर यहां पर एक ही दिया हो और together word नहीं दिया हो जैसे A and B together लिखे ना अगर together word नहीं भी दिया और statement जाए एंड और यह वहां पर एक ही दिन मेंशन किया है तो उसका मतलब यही होता है कि वह A और B का clubbed है ठीक है A plus B आ जाएगा अब इना नेक्स लाइन लिखिए efficiency of A is 50% more than B in how many days we can complete the work अब यह efficiency of A is 50% more than B यह 50% of B यह 50% less than B मैंने इस सबको सबको detail में आपको समझाया है ratio proportion chapter में तो मैं आपको यह नहीं बताऊंगा कि 50% more कैसे आया यह आपको पता होना चाहिए अगर आपने ratio proportion chapter पढ़ा है और अगर आपने नहीं पढ़ा है तो पहले उस chapter को complete कीजी उसके अब A और B अगर individually individual दी होता A इतने दिन में कर रहा है और B इतने दिन में कर रहा है तो हम पिछले वाले format से question शुरू करते अब इन्होंने A और B का total दे दिया हुए तो हमने normal normal लिख लिया कि A और B जो है मिल के कर रहे हैं 10 दिन में एक काम को खतम अब उन्होंने efficiency दिये कि A A is 50% more than B तो efficiency की ratio आगए 3 is to 2 ये कैसे आई ये आपको निकालना आना चाहिए ratio proportion chapter में जाके देखिए कैसे आई ठीक है अब next चीज़ देखते हैं in how many days B and A can complete a work working alone अगर या के लिया के लिया काम करें तो ये कितने दिन में काम कर लेंगे अब एक चीज़ देखिए इस question को करने में 10 दिन लगाती है ए जो है तीन में काम कर रहे हैं एक दिन में B दो यूनिट काम कर रहे हैं ठीक है हमें अभी तक हो total work नहीं पता पर हम अगर A और B के एक दिन के काम को add कर लें तो A और B का total मल जाएगा कि एक दिन में दोनों मिलके कितना काम कर रहे हैं तो हमने इन तो twoन को लग रहे हैं दस दिन काम करने के लिए ठीक है काम को खतम करने के लिए टो हुम कैसे निकालेंगे longer से डिवाइड करेंगे यह यह कंबन मिष्टे कर देते हैं अब एक चिस देखिए अगर आप एक दिन में पांच इंटे लगा रहे हो ठीक है और आप दस दिन लगा देते हो दस दिन वो पांच पांच इंटे करके लगाते रहते हो और दस दिन बाद आपका काम कंप्लीट होता है तो आपने दस दिन के बाद वो कितने इंटे लगाई होगी एक दिन में 5 है तो 10 दिन में आपने 50 इंटे लगा दी अगर आप हर दिन की 5-5 इंटे लगा ओगे ठीक है वैसे ही हमने इसको देख लेना है कि एक दिन में अगर वो 5 इंट कर रहे हैं और अगर वो 10 दिन 5-5 इंट करते रहे तो उनका प्रोटल वक आ गया 10 दिन के बाद जो करने की कोशिश करोगे आपके लिए कोशिश उतना असान हो जाएगा रटने की कोशिश नहीं करनी है समझने की कोशिश करनी है और हिंदी में कोशिशन को निकालने की कोशिश करनी है ठीक है एक्जेंपल के साथ वही हमने किया टोटल वक 10 इंट फाइव आ गया 50 इंट काम है और बी जो है एक दिन में दो यूनिट करता है तो उसको कितने दिन लग जाएंगे 50 वाइट तो बी की ऐफिशेंसी आजाएगी 25 डेस एफिशेंसी नी सॉरी बी का टाइम टेकन आजाएगा 25 डेस वैसे ही एक ही अगर थ्री यूनिट कर रहा है एक दिन में काम और उसक कोशन में देखिए एक एंड बी कें कंप्लीट एंड फिफ्टी बाइट ट्री डेस एंड 25 डेस जो हमने अभी अभी पिछले सॉलुशन में निकाला हम इस कोशन की शुरुआत यूस से कर रहे है इन हो मैंने आपको बता है जब ए और बी के इंडिविजुल डेस दिए नीऊजुन है इसमें तो फ्रैक्शन वालन्बर हा रहर रहा है कुछ नहीं करना अपने आपने फ्रैक्शन वाले नमबर में से बस नियूमिनेटर को देखना है तो नियूमिनेटर क्या है हमारे पास एका 50 और कि और इतो सिंपल स्पल सिंपल है 25 नीयूमिनेट फिफिफ ट करना है थोड़ा confusing लगेगा पर देखना बहुत असान है efficiency कैसे निकालते हैं total work यानि कि 50 units divided by time taken to complete that work यानि कि 50 by 3 units जब आफ 50 divided by 50 by 3 लिखोगे 50 से 50 कट जाएगा और जो 50 by 3 का जो नीचे 3 था वो ऊपर चला जाएगा यानि वो न्यूमिनेटर बन जाएगा 50 50 कट गया और यह न्यूमिनेटर में आ गया तो यह हमारे पास efficiency आगी 3 units अब आते हैं दूसरे पर बी पर वो तो बिलकुल easy सा है 50 को 95 से डिवाइड करोगे बी की efficiency आजेगी 2 units इन दोनों को add कर लोगे तो total efficiency आजेगी 5 units इस total efficiency का मतलब है कि A और B मिलके एक दिन में 5 units काम कर रहे हैं और उनने पूछे कि अगर वो साथ में काम करेंगे तो कितने दिन में खतम करेंगे तो obviously बाद है total काम है हमारे पास 50 और एक दिन में वो कर रहे हैं 5 unit 50 को 5 से divide कर दो के तो आपके पास 10 days आ जाएगा जो की पिछले question का पहली statement थी तो मैंने उस question को ऐसे एक तरीके से करना भी जिखा दिया और next question में reverse में भी करना सिखा दिया इससे आपको question verify भी हो गया आपको पता भी चल गया कि किस method में आपको कौन से format से question को attempt करने आते हैं हमारे next question पर A&P can complete a work in 10 days and 12 days respectively A&P start working together and after 3 days A left find total number of days to complete the work अब देखिए मैंने यह after 3 days को red में क्यों लिखा है यह मैं आपको आगे explain करूँगा ठीक है बस एक चीज़ देख लीजिए कि A&P ने काम इतने इतने दिन में individually उनके days दी होए हैं तो हमें question start करने का तरीका मिल जाएगा question हम वैसे start करेंगे A के आगे 10 लिखा B के आगे 12 लिखा इनका LCM जो होगा वो total work होगा वो आ गया 60 efficiency के लिए हम total work को इनके number of days से divide करेंगे तो 60 divided by 10 आ गया 6 और 60 divided by 12 आ गया 5 total efficiency होगी इनकी 15 unit यह चीज़े अब आपको आ जानी चाहिए यह मैं आपको बार बार question में repeat करूँ नहीं करूँगा ठीक है आपको यह चीज़े खुद ही आ जानी चाहिए अब मैं आपको तीन बार explain कर चुका हूँ अब next step क्या है कि A and B start working together and after three days A left यानी कि A और B ने साथ में काम करना शुरू किया और तीन दिन के बाद A ने छोड़ दिया तो तीन दिन तक तो उन्होंने साथ में काम किया ना तो पहले तीन दिन तक का निकाल लेते हैं कि उन्होंने कितना काम किया अगर वो एक दिन में 11 units कर रहे हैं तो तीन दिन में कितने करेंगे 33 units ठीक है 33 units उन्होंने काम कर लिया अब remaining work कितना बचा 60 में से 33 कारतेंगे तो remaining work आगया हमारा 27 units यहाँ पे देखिए ठीक है अब वो remaining work अब किस ने छोड़ा A ने छोड़ा की B ने छोड़ा देखिए कोशन में 3 दिन के बाद A न इतने आ गया 27 को डिवाइड किया हमने 5 से हमारे पास आ गया 5.4 डेज अब उन्हें कोशन में पूछा है कि find total number of days to complete the work A प्लस B ने तीन दिन तो किया ही किया उसके आगे B ने किया 5.4 डेज में तो 3 प्लस 5.4 is equal to 8.4 डेज में वो अपना सारा काम खतम करते हैं तो इस कोशन का आंसर 5.4 नहीं होगा 8.4 होगा अगर कोशन में दिया होता कि number of days to complete remaining work तो 5.4 होता पर उन्हें टोटल number of days पूछी है तो उसलिए उसमें 3 भी एड होगा जो मैंने A प्लस B का उपर लिखा हुआ है तो 5.4 प्लस 3 is equal to 8.4 is the correct answer यह रहा आते हैं हमारे next कोशन पर A and B can complete a work in 10 days and 15 days अब देखिए जब भी हमें individual दिया हुए तो आपको एक tension तो खतम होगी कि कोशन किस format से start करना है अब next line देखिए A and B started working together and it was completed in 9 days A और B ने 7 में काम करना शुरू किया और काम 9 दिन में खतम हुआ आगे देखते हैं just because a left after some time अब आप देख रहें after some time red में है पिछले कोशन में after three days दिया था तो मैंने इसी लिए इन चीज़ों को highlight किया है कि किस कोशन में क्या statement होगी वो आपने ध्यान रखना है और उस statement के हिसाब से कोशन को कैसे solve करना है वो भी ध्यान रखना है रटना नहीं है बस समझना है ठीक है उस कोशन में था after three days इस कोशन में है after sometimes हमें कितने नहीं पता कि कितने दिन के बाद छोड़ा है तो वही हमें कोशन में निकालना है कि after how many days from the start did a leave ठीक है यह ने starting से कितने दिनों के बाद छोड़ा तो चलिए देखते हैं इसको कैसे करना है हम individual days दी होए थे उनके हमें कोशन के start तो भई मिल गई इनका total work क्या होगा इनका LCM होगा तो 30 होगा इनका total work efficiency होगी A की 3 और B की होगी 2 यह कैसे आई मैं आपको explain कर चुका हूँ एक दिन में वो total work कितना कर रहे हैं 5 units कर रहे हैं ठीक है इनका sum होगा अब इन्होंने कहा है कि A left in some days अब इन्होंने दिन काम किया और कितने दिन बाद छोड़ दिया तो हम उस बंदे पर पहले काम नहीं करते हैं हम उस बंदे पर काम करते हैं जिसका हमें पता हो कि इस बंदे ने तो इतने दिन काम किया ही किया है तो इस कोशन के according काम जो है वो 9 दिनों में खतम हुआ है यहां पे लिखा हु दो यूनिट काम कर रहा है तो B 9 दिन में कितने यूनिट काम करेगा ओ सॉरी हाँ बिल्कुल बिल्कुल 9 दिन में B काम करेगा 9 into 2 which is 18 यूनिट ठीक है B ने 18 यूनिट काम कर लिया ठीक है अब क्या हुआ कि A का बचा काम सिरफ A plus B से कोशन शुरू होना पर मैंने B को अलग कर दिया A ये से क्योंकि B ने तो लास्टफ काम किया ही किए है तो हमने B का काम निकाल ले कि B ने कितना काम किया है वो था 18 यूनिट को हमने 30 से मैनिस Solo किया तो remaining work आगय है 12 यूनिट अब वो 12 यूनिट ए को ही करना था क्योंकि B का तो हमने total निकाल लिया 9 दिन का day 1 से लेके day 9 तक हमने B का निकाल लिया अब हम काम करेंगे सिरफ A पे तो जब हम 12 को A के one day work से divide करेंगे यानि कि 3 से divide करेंगे तो हमारे पास आजागा कि A ने कितने दिन काम किया तो 12 को 3 से डिवाइट करने पर आ जाएगा कि A ने स्टार्टिंग के 4 दिन B के साथ काम किया और 4 दिन के बाद A ने छोड़ दिया और यही होगा हमारा answer चलते हैं हमारे next question पर A and B can complete a work in 10 days and 15 days respectively हमें question का start मिल गया A and B started working together but B left 3 days before completion of work इसको भी मैंने red में लिखा है अब देखिए पहले question में था A left after 3 days हमें A के days दिये होए थे दूसरे question में था A left after some time उसमें time नहीं दिया होगा था तो हमने निकाला कैसे time निकाला ठीक है वो आपने पिछले question में देखा अब इधर दिया है कि B left 3 days before completion of work तो ये totally अलग format में आ जाएगा क्योंकि before completion of work जितने भी दिन होंगे उससे हमें 3 minus करने होंगे पर हमें पता ही नहीं होगा कि दिन कितने हैं तो हम उसे own method से नहीं करेंगे जो हमने पिछले दो method से किया है ठीक है इन जीजों में difference का ध्यान रखना एक में days दिये थे छोड़ने के एक में days निकालने थे छोड़ने के और एक में दिया हुए कि complete होने से तीन दिन पहले उसने चोड़ा है बी ने चोड़ा तो अब देखते हैं ये कोशन कैसे करना है हमने कोशन की start दे दी 10, 15, 13, 32 ये आपको अब समझा जाना चाहिए कि ये कैसे आया आप खुद निकाल लिए ठीक है अब हम क्या करेंगे हमें ये नहीं पता कि काम कितने दिन में complete हो रहा है हाँ अगर उन्हें छोड़ा नहीं होता फिर तो हमें बादा था 3 प्लस 2, 5 हो जाता 30 को 5 से डिवाइड करता है तो 6 आ जाता हमारे पास तो पर ऐसा होगा नहीं क्यों क्योंकि बीच में एक बंदे ने काम छोड़ा है और जब भी कोई बंदा काम छोड़ता है तो नॉर्मल टाइम से ज़्यादा टाइम लग जाता है आपको उस काम को complete करने के रहे ठीक है ऐसे कोईशन में जहां पर कहा होगा before completion of work यानि कि काम complete होने से कुछ दिन पहले तो आप उन कोईशन में days को मतलब जितने दिनों में काम complete हो रहे आप उसको पहले ही x assume कर लोगे ये कोईशन x के basis पर ही निकलेगा उसके अलावा नहीं निकल सकता तो आपने assume किya कि भई x days में काम जो है वो पूरा complete हो रहे है number of days कितने लगे भई x days लगे अब देखिए छोड़ कौन रहा है भी छोड़ रहा है तो last day तक कौन काम कर रहा होगा अगर ए एक दिन में 3 unit करता है तो x days में कितना करेगा 3x करेगा 3 into x 3x अब b की बात करते हैं अगर b एक दिन में 2 unit काम कर रहा है तो last day तक कितना काम करेगा 2 into x 2x पर b तो last day तक काम कर रही नहीं रहा b काम खतम होने से 3 दिन पहले छोड़ रहा है काम ठीक है तो x है अगर total number of days और वो 3 दिन पहले छोड़ देता है तो b ने कितने दिन तक काम किया x minus 3 days तक for example 10 दिन का काम है total और आप 3 दिन पहले ही उस काम को छोड़ रहे है तो आपने कितने दिन काम किया 10 में से 3 निकाले 7 दिन ही काम किया ना आपने वैसे ही हमने 10 की जगा हमने x लिया हुए तो x minus 3 आगया कि b ने इतने दिन काम किया है अभी सिर्फ इतने दिन काम किया है यह आया अब कितना काम किया है वो तब आएगा जब हम 2 को multiply करेंगे उससे अगर एक दिन में 2 unit कर रहा है तो x minus 3 days में 2 into x minus 3 काम करेगा आई होप यह वाला पॉइंट आपको अच्छे से समझ आ गया है क्योंकि यही वाला इस पूरे कोशन का सबसे टफ पॉइंट यही है इसके आगे सब असान है ठीक है अब आते है next इन्होंने कहा है भई कि total काम तो है 30 units a ने last day तक काम किया 3x और b ने जितना भी काम किया वो था 2x minus 3 ठीक है इन दोनों को add कर देंगे तो हमारा काम complete हो जाएगा और हमारा complete काम ही 30 units का था तो हमने 3x plus 2 bracket में x minus 3 के add किया तो 30 के साथ उसको equate कर दिया यह करने के बाद हमारे पास x की value आ जाएगी 7.2 days यानी कि how many days were taken to complete the work इन्होंने पूछे कि how many days were taken to complete the work और हमने question के starting में ही x को क्या assume किया था वो number of days जितने दिनों में काम खतम हो रहा है अगर इन्होंने question में पूछा आता कि b ने कितने दिन पहले छोड़ दिया तो हम 7.2 से 3 माइनस कर लेते हमारे पास आ जा जा था I guess 4.2 ठीक है पर वह भी हमें रहले जरूरी नहीं है इन्होंने पूछा है कि total कितने days लगे है जो कि हमने एक्स जूम कर किये थे और x की value है 7.2 ठीक है इसी के साथ जो हमारा first part है time and work का वो यहीं पर खतम होता है तीन बहुत important चीज़ें आपने इसको chapter में पढ़ी जो कि थी question 4, 5 और 6 में question 4 में था कि A ने 3 दिन के पाद चोड़ा यानि number of days दिये थे question 5 में था कि A ने कुछ दिन बाद चोड़ा उसमें हमें days निकालने थे और question 6 में था जो कि सबसे important question है पूरी वीडियो का कि complete मतलब जितने भी दिन लग रहे हैं काम complete करने में उससे 3 दिन पहले भी ने छोड़ दिया तो इस question को आपने हमेशे x वाले format से करना है अगर आपको ये वीडियो पसंद आई आपको ये वीडियो अच्छी से समझ आई तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने friends के साथ share कीजिए जिने time and work chapters के concept को समझने में problem आ रही है Thank you